नमस्कार, मैं प्रिया। आज 30 नवंबर, चले जानते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों को। Anganwadi Worker और Helper के लिए 700 से ज्यादा निकाली गई रिक्तियां। महिला एवं बाल विकास विभाग कर्नाटक सरकार द्वारा राज्य में विभिन्न स्थानों पर संचालित किए जा रहे Anganwadi केंद्रों पर वर्कर और कई पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। विभाग की तरफ से भर्ती विज्ञापन विभिन्न जिलों में स्थित Anganwadi केंद्रों में एक वर्कर और Helper पदों के लिए योग्य उम्मीदवार से आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। इन पदों के लिए आवेदन के इच्छुक और योग्य उम्मीदवार Karnataka Anganwadi भर्ती portal Anganwadi recruitment dot K A R dot N I C dot I N पर उपलब्ध करवाए गए online application form के माध्यम से 24 December 2020 तक अपना आवेदन सबमिट कर सकते हैं। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो किसी भी मान्यता प्राप्त से 10वीं या 8वीं उत्तीर्ण या समकक्ष योग्यता रखने वाले उम्मीदवार आवेदन प्राप्त कर सकते हैं। Bihar के दरभंगा जिले के दरभंगा राज परिसर एवं किला में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। दरभंगा के महाराजा का यह किला उत्तर Bihar के दुर्लभ और आकर्षक इमारतों में से एक है। भारत सरकार के पुरातत्व विभाग ने 1977 से 78 में इस किले का सर्वेक्षण भी करवाया था। तब इसकी ऐतिहासिक महत्ता को स्वीकार करते हुए किले की तुलना दिल्ली के लाल किले से की गई थी। दरभंगा के महाराजाओं को कला, साहित्य एवं संस्कृति के संरक्षकों में गिना जाता है। स्वर्गीय महेश ठाकुर द्वारा स्थापित दरभंगा राज किला परिसर अब एक आधुनिक स्थल एवं शिक्षा केंद्र बन चुका है। भव्य एवं योजनाबद्ध तरीके से अभिकल्पित महलों, मंदिरों एवं पुरानों प्रतीकों को अब भी देखा जा सकता है। अलग अलग महाराजाओं द्वारा बनवाए गए महलों में नरगौना महल, आनंदबाग महल और बेला महल प्रमुख है। Bihar में कोरोना के मिले 600 से ज्यादा मामले। Bihar में कोरोना प्रभावितों की संख्या बढ़ती जा रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते दिन के पिछले 24 घंटे में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार कुल मिलाकर 606 नए मामले सामने आए हैं, जिसके बाद Bihar में प्रभावितों की संख्या बढ़कर 2,35,159 पर पहुंच गई है। वहीं सर्वाधिक तीन प्रभावित जिलों की माने तो राजधानी patna में 234 मामले सामने आए हैं। वहीं भागलपुर जिले में इकतीस मामले, Purnea जिले में सत्ताईस मामले सामने आए हैं। Bihar सरकार ने शादी समारोह में कुल मिलाकर डेढ़ सौ लोगों के शामिल होने की दी अनुमति। शादी समारोह में अब कुल मिलाकर डेढ़ सौ लोगों के शामिल होने की अनुमति मिल गई है। मिली जानकारी के अनुसार Bihar सरकार ने अपने द्वारा जारी किए गए गाइडलाइन में बदलाव करते हुए यह फैसला सुनाया है, जिसके तहत गृह विभाग ने निर्णय लेते हुए कहा है कि अब स्टाफ सहित एक सौ पचास लोग शामिल हो सकते हैं। वहीं शादी में बैंड बाजा के साथ बारात निकालने की अनुमति रहेगी। इससे पहले गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव आमिर सुबहानी ने नए आदेश के संबंध में जानकारी दी थी कि शादी में केवल सौ लोग ही शामिल हो सकेंगे। Bihar में ढाई लाख पंचायत प्रतिनिधियों और कर्मचारियों को मिलेगा ऑनलाइन प्रशिक्षण। कोविड 19 के माहौल में ऑनलाइन प्रशिक्षण को काफी ज्यादा बढ़ावा मिला है। इसी क्रम में अब पंचायत प्रतिनिधियों और कर्मचारियों को भी ऑनलाइन प्रशिक्षण देने की तैयारी की जा रही है, जिसके तहत लगभग ढाई लाख पंचायत प्रतिनिधियों और कर्मचारियों को इसका लाभ मिलने वाला है, जिसके लिए Bihar ग्राम पंचायत और कचहरी के निर्वाचित प्रतिनिधियों और कर्मियों को ऑनलाइन प्रशिक्षण दिलाने के लिए सभी जिला पंचायत संसाधन केंद्रों में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की सुविधा बहाल होगी, ताकि सही ढंग से सभी को ऑनलाइन प्रशिक्षण दिया जा सके। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, ऑनलाइन ट्रेनिंग के लिए बेल्ट्रॉन के माध्यम से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के सभी उपकरण स्थापित किए गए हैं। इसके लिए पंचायती राज विभाग ने एक करोड़ तीन लाख की स्वीकृति दे दी है। आज Kartik Purnima को लेकर प्रशासन ने पूरी की तैयारी। 30 नवंबर यानी कि आज होने वाले Kartik Purnima को लेकर जरूरी दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं, जिसके तहत Kartik Purnima में 30 नवंबर सोमवार को patna में Ganga स्नान के दौरान नाव के परिचालन पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई है। इसके साथ ही इस दौरान आतिशबाजी पर भी पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया गया है। एसडीओ मुकेश रंजन ने कोरोना के बढ़ते माहौल को देखते हुए आदेश जारी किया है। इसके तहत उन्होंने यह भी बताया है कि इस दौरान निषेधाज्ञा लागू की जाएगी। एसडीओ ने बताया कि थानाध्यक्षों को हर हाल में यह सुनिश्चित करने को कहना है कि नाव का परिचालन नहीं हो। कोविड 19 के माहौल में मैट्रिक और इंटर परीक्षा को लेकर प्रशासन ने जारी की गाइडलाइन। Bihar बोर्ड की तरफ से आयोजित होने वाले मैट्रिक और इंटर परीक्षा में केंद्रों को लेकर जरूरी गाइडलाइन जारी कर दी गई है, जिसके तहत परीक्षा में केंद्रों पर छह फुट के बेंच पर दो छात्रों को बिठाया जाएगा, उसे छोटे बेंच पर एक छात्र को बिठाया जाएगा। जिला शिक्षा अधिकारी अब्दुल सलाम अंसारी ने शनिवार को ही केंद्र अधीक्षकों के साथ बैठक में यह निर्देश जारी कर दिया। उन्होंने कहा कि परीक्षा में कोविड नाइन्टीन संक्रमण से बचाव के नियमों का पूरी तरह से पालन किया जाएगा। उन्होंने कहा कि परीक्षा हॉल में दो बेंच के बीच दो गज की दूरी रखी जाएगी। इतना ही नहीं, इस बार केंद्र पर छात्रों की संख्या भी कम कर दी गई है। जहां एक हजार छात्रों की क्षमता है, वहां पाँच सौ छात्र ही परीक्षा के लिए जा सकेंगे। Bihar में आज लगेगा इस साल का आखिरी चंद्र ग्रहण। साल का अंतिम चंद्र ग्रहण Kartik Purnima के दिन आज लगने वाला है। यह ग्रहण लगभग एक बजकर चार मिनट से शुरू हो जाएगा, जो शाम को पांच बजकर बाईस मिनट तक जारी रहेगा। patna में यह शाम तक देखा जाएगा। Bihar में छाया चंद्र ग्रहण होने के कारण इसका ना तो सूतक काल होगा और ना ही कोई धार्मिक प्रभाव पड़ेगा। सोमवार को Kartik Purnima होने के कारण ही अध्ययन और खास बन गया है। हालांकि कोविड नाइन्टीन संक्रमण के कारण Kartik Purnima के दिन नदियों में स्नान को लेकर बंदिशें लगाई गई हैं। मिली जानकारी के अनुसार चंद्र ग्रहण कुल चार घंटे अठारह मिनट तक जारी रहेगा और ग्यारह सेकंड तक रहेगा। इसके साथ ही लगभग तीन बजकर तेरह मिनट पर अपने चरम पर होगा। एनसीसी कैडेट ने कोविड 19 के बढ़ते प्रभाव को लेकर निकाली जागरूकता रैली। बीते दिन एनसीसी दिवस के मौके पर कोविड 19 के बढ़ते माहौल को देखते हुए राजधानी patna में जागरूकता रैली निकाली गई। एनसीसी कैडर के सभी छात्र patna के विभिन्न इलाकों में घूमकर लोगों को जागरूक करने में लगे थे। साथ ही यूथ जो हेलमेट पहनकर बाइक नहीं चलाते हैं, उन्हें भी यह जागरूकता के माध्यम से जागरूक करने की कोशिश कर रहे थे। Bihar में इन दिनों कोविड 19 संक्रमण का प्रभाव लगातार बढ़ता जा रहा है। इस संक्रमण को कम करने के लिए सरकार की ओर से कई गाइडलाइंस भी जारी किए गए हैं, लेकिन लोगों की ओर से अभी भी बाजारों में लापरवाही बढ़ती जा रही है। लोग मास्क पहनकर घर से बाहर नहीं निकल रहे हैं। लोगों को जागरूक करने के लिए एनसीसी कैडर के छात्रों ने रविवार को एनसीसी डे के दिन बाइक जागरूकता रैली निकाली। सौ से अधिक आबादी वाले टोलों में मार्च 2021 में पक्की सड़क बनाने का रखा गया लक्ष्य। नई सरकार के गठन के बाद ही सरकार एक्शन मोड में आ गई है और यही कारण है कि अब सरकार अधिक आबादी वाले टोला में मार्च 2021 तक पक्की सड़क बनाने की योजना पर काम कर रही है। ग्रामीण कार्य विभाग ने इस लक्ष्य को पूरा करने की रणनीति पर तेजी से काम शुरू कर दिया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, ग्रामीण इलाकों को पक्की सड़कों से जोड़ने के लिए विभिन्न योजनाएं चल रही हैं। 500 से अधिक आबादी वाले टोलों में प्रधानमंत्री ग्राम योजना से सड़कों का निर्माण हो रहा है, जबकि 500 से कम और 250 से अधिक आबादी वाले टोलों में मुख्यमंत्री ग्राम संपर्क योजना से सड़कों का निर्माण हो रहा है। मुजफ्फरपुर की शाही लीची अब विदेशों में भी मचाएगी धूम। शाही लीची अब विदेश बाजार में धूम मचाने वाली है। इसके लिए जिले में एक्सपोर्ट एक्शन प्लान तैयार किया जा रहा है। हाल ही में जिले में गठित निर्यात संवर्धन समिति लीची को विदेशों में बाजार उपलब्ध कराने के लिए प्लान तैयार कर रही है। इसके साथ ही विदेश व्यापार निदेशालय के स्तर से लीची का निर्यात होगा। समिति ने निर्यात के लिए जिले से लीची का चयन किया है। लीची के चयन के बाद राज्य के उद्योग विभाग ने जिले को एक्शन प्लान तैयार करने का निर्देश दे दिया है। उद्योग निदेशक के पत्र के बाद जिला उद्योग केंद्र ने लीची के निर्यात के लिए जरूरी कार्रवाई शुरू कर दी है। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे बिस्मिल्लाह खान की। बिस्मिल्लाह खान हिंदुस्तान के प्रख्यात शहनाई वादक थे। उनका जन्म डुमराव Bihar में हुआ था। साल 2001 में उन्हें भारत के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। तीसरे भारतीय संगीतकार थे जिन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया। बिस्मिल्लाह खान के प्रारंभिक जीवन की बात करें तो उनका जन्म बिहारी परिवार में पैगंबर खान और मिथुन भाई के यहाँ Bihar के डुमराव के ठठेरी बाजार के एक किराए के मकान में हुआ। आपको बता दें कि बिस्मिल्लाह खान काशी के बाबा विश्वनाथ मंदिर में जाकर शहनाई बजाते ही थे। इसके अलावा वो Ganga किनारे बैठकर घंटों रियाज भी करते थे। हालांकि उन्होंने साल 2006 में 21 अगस्त को दुनिया को अलविदा कह दिया था। Digha AIIMS एलिवेटेड रोड का मुख्यमंत्री Nitish Kumar आज करेंगे उद्घाटन। मुख्यमंत्री Nitish Kumar आज Digha AIIMS एलिवेटेड रोड का उद्घाटन करने वाले हैं। इसके मद्देनजर प्रमंडलीय आयुक्त संजय कुमार अग्रवाल और डीएम कुमार रवि ने बीते दिन ही निर्माण कार्य का जायजा लिया। फुलवारी शरीफ में सड़क के उद्घाटन का कार्यक्रम निर्धारित है, इसलिए अधिकारियों की टीम ने वहां पार्किंग स्थल को देख लिया है। साथ ही एलिवेटेड सड़क पर रंग रोगन का काम अंतिम चरण में है, उसे भी पूरा करने का निर्देश दिया गया था। उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने अगले पांच साल तक सरकार के नहीं हिलने की कही बात। Bihar चुनाव भले ही खत्म हो गए हो, मगर आरोप प्रत्यारोप की राजनीति अभी भी जारी है। इसी क्रम में सूरज नंदन कुशवाहा की तिरसठवीं इसी क्रम में सूरज नंदन कुशवाहा की तिरसठवीं जयंती पर आयोजित एक कार्यक्रम में उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी ने भी अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने साफ तौर पर कहा कि आने वाले पांच साल में सरकार का कोई भी विकल्प मौजूद नहीं है। उन्होंने कहा कि राज्य में जो सरकार है उसमें मेरी आत्मा बसती है। यह ऐसी सरकार है जिनको आने वाले पांच साल तक कोई हिला नहीं सकता। उन्होंने आगे कहा कि इस चुनाव में भी एक भी बूथ पर पुनर्मतदान नहीं हुआ। यही पंद्रह साल में आए बदलाव का संदेश है।
Gaya के बाद patna रहा सबसे ठंडा शहर। पहाड़ों पर बर्फबारी का असर अब Bihar में भी देखने को मिल रहा है। जम्मू कश्मीर के साथ ही हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में भी बारिश से न्यूनतम तापमान में गिरावट देखने को मिली है। यहाँ लगातार चार दिनों से हो रही बारिश के कारण देश के मैदानी इलाकों में ठंड बढ़ गई है। पहाड़ी क्षेत्र से आने वाली बर्फीली हवा से प्रदेशों के सभी जिलों में न्यूनतम तापमान सामान्य से कम रिकॉर्ड किया गया है। अधिकतम तापमान पर भी इसका असर पड़ा। रविवार को Gaya सबसे ठंडा रहा, जहां न्यूनतम तापमान आठ दशमलव चार डिग्री रहा। वहीं patna में दस दशमलव चार डिग्री दर्ज किया गया। बिजली सुविधा मुहैया करवाने के लिए patna मेट्रो में जल्द निकल सकता है टेंडर। राजधानी patna के लोगों को मेट्रो की सुविधा जल्द मिलने वाली है। अब कॉरिडोर दो यानी कि patna जंक्शन से लेकर गांधी मैदान होते हुए मलाही पकड़ी और आईएसबीटी तक मेट्रो लाइन शुरू करने के लिए बिजली उपलब्ध कराए जाने को लेकर टेंडर प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। आपको बता दें, मेट्रो के निर्माण के लिए Delhi metro rail corporation limited की तरफ से निविदा निकाली जा रही है। बीते कुछ महीने में डीएमआरसी ने मेट्रो के कॉरिडोर दो की प्राथमिक लाइन मलाही पकड़ी से लेकर आईएसबीटी तक लाइन निर्माण के लिए पहले से निविदा फाइनल कर दी है। Bihar सरकार ने अंचलाधिकारियों की रैंकिंग की जारी। Bihar सरकार ने अंचल कार्यालय में सुधार को लेकर कई उपाय पर काम कर रही है, जिसको लेकर अंचल में पदस्थापित सीओ बेवजह कामों को लटका रहे हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए साथ ही कार्यप्रणाली में सुधार लाने को लेकर राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने अंचलाधिकारियों के काम के आधार पर रैंकिंग तय कर रही है, जिसमें दरभंगा का अलीनगर अंचल है, जिसे निन्यानवे दशमलव आठ एक प्रतिशत के साथ पहला स्थान मिला है। दूसरे सबसे बेहतर काम करने वाले अंचल में madhubani का पंडौल है। तीसरे नंबर पर पश्चिम चंपारण का रामनगर, चौथे नंबर पर कटिहार का मनिहारी अंचल और पांचवें नंबर पर भागलपुर का इस्लामपुर अंचलाधिकारी है। Bihar में बारह जिलों के एक सौ दो परीक्षा केंद्रों पर हुई दरोगा भर्ती परीक्षा। Bihar पुलिस अवर सेवा आयोग ने दरोगा भर्ती के लिए राज्य के एक सौ दो केंद्रों पर मुख्य परीक्षा आयोजित करवाई थी। परीक्षा दो पालियों में आयोजित हुई। आयोग के विशेष कार्य पदाधिकारी संजय कुमार ने बताया कि सभी जिलों में परीक्षा शांतिपूर्ण ढंग से हुई है। परीक्षा के लिए भागलपुर, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, Purnea, rohtas, Gaya, भोजपुर, nalanda सहित बारह जिलों में एक सौ दो केंद्र बनाए गए थे। सभी जिलों से रिपोर्ट ली गई है। इसमें चौरानवे फीसदी अभ्यर्थी उपस्थित रहे। परीक्षा के लिए पचास हजार छिहत्तर अभ्यर्थी को योग्य पाया गया था। आपको बता दें कि इस परीक्षा के माध्यम से राज्य में दो हजार चार सौ छिहत्तर पदों पर भर्ती होगी। तेजस्वी यादव ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर कसा तंज। Bihar में गिरती कानून व्यवस्था को एक बार फिर से तेजस्वी यादव ने मुद्दा बनाया है, जिसके तहत नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर फिर से निशाना साधते हुए Bihar में कहा है कि अप्रिय वाक्यों की संख्या बढ़ती जा रही है। महाजंगल राज का हाहाकार देखने को मिल रहा है। महाजंगल राज के महाराजा मौन साधे हुए हैं। राज्य में कानून व्यवस्था समाप्त हो चुकी है और चारों ओर अराजक माहौल है। डबल इंजन की ट्रेन में बैठे मुख्यमंत्री Nitish Kumar बेबस, लाचार, सुस्त और असहाय नजर आ रहे हैं। आपको बता दें, बीते कुछ दिनों से Bihar में अप्रिय वाक्यों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, जिसको लेकर ही तेजस्वी यादव ने उक्त बातें कही हैं।
Bihar की वर्तमान स्थिति के लिए जनता को ही पप्पू यादव ने बताया जिम्मेदार। किसान आंदोलन के लिए राजस्थान, हरियाणा, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश और पंजाब से आए किसानों को लेकर पप्पू यादव ने अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि फसल का उचित मूल्य तय करने का अधिकार बिचौलियों को नहीं, किसानों को मिलना चाहिए। किसानों के गुस्से को देखते हुए उन्होंने किसानों से दिल्ली के बुराड़ी के निर्धारित ग्राउंड में शिफ्ट होने की अपील की है। उन्होंने आश्वासन दिया है कि बुराड़ी ग्राउंड में किसानों के शिफ्ट होने के दूसरे ही दिन सरकार उनकी मांगों पर चर्चा करने के लिए तैयार है। Bihar में लोगों को किसान और अराजक जैसे मुद्दे नहीं दिखते हैं। Bihar की जनता को आज की हालत के लिए खुद को जिम्मेदार मानना चाहिए। तारकिशोर प्रसाद ने तेजस्वी के सदन में हंगामे को बताया साजिश। Bihar के उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद ने Tejashwi Yadav के सदन में किए गए हंगामे को साजिश बताया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि आज से पंद्रह साल पहले की सरकार को कोर्ट ने जंगल राज की उपाधि दी थी। उनके परिवार ने जो कारनामे किए हैं उसी को छिपाने के लिए ऐसी बयानबाजी की गई है, जबकि हमारी सरकार फॉर्म में नहीं थी। के साथ ही उन्होंने सरकारी कामकाज की भी जानकारी दी, जिसके तहत उन्होंने कहा कि सरकार का रोड मैप जल्द ही सामने आएगा। अभी तो सरकार ने ठीक से काम करना शुरू नहीं किया है। हमारी सरकार को अभी एक महीने भी पूरे नहीं हुए हैं। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। भारत के इतिहास में 30 नवंबर का अपना ही एक खास महत्व है, क्योंकि इस दिन कई महत्वपूर्ण घटनाएं घटी जो इतिहास के पन्नों में हमेशा के लिए दर्ज होकर रह गई है। 2000 में प्रियंका चोपड़ा आज ही के दिन मिस वर्ल्ड बनी। 2007 में आज ही के दिन हिंदू धर्मगुरु स्वामी राम भद्राचार्य ने भगवद गीता ग्रंथ के ब्रेल संस्करण का विमोचन किया। 2010 में आज ही के दिन भारतीय वैज्ञानिक और स्वदेशी आंदोलन प्रणेता राजीव दीक्षित ने दुनिया को अलविदा कहा था। यूट्यूब के लिए अब एंड्रॉइड टीवी ऐप में मिलेगा 8K video playback. Android की एक रिपोर्ट के मुताबिक एंड्रॉइड टीवी के वर्जन 2.12.08 में यूट्यूब टीवी के 8K streaming तक को सपोर्ट किए जाने की सुविधा को शामिल किया गया है। इससे एंड्रॉइड 10 या उसके बाद के संस्करणों पर यूट्यूब टीवी को चलाया जा सकेगा। एंड्रॉइड टीवी के नवीनतम अपडेट में यूट्यूब के लिए 8K streaming की सेवा शुरू की गई है। इस बदलाव के तहत कुछ सीमित डिवाइसों में 8K streaming के सपोर्ट किए जाने की क्षमता होगी। हालांकि यह अभी भी स्पष्ट नहीं है कि किन मॉडलों द्वारा इसके सपोर्ट किए जाने की उम्मीद है। विराट कोहली ने गेंदबाजों के सिर फोड़ा हार का ठीकरा। भारतीय कप्तान विराट कोहली ने हाल ही में हार को लेकर अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने हार की जिम्मेदारी अपने टीम के प्रभावहीन गेंदबाजी को दी है। कोहली ने मैच के बाद पुरस्कार वितरण समारोह के दौरान कहा कि उन्होंने हमें पूरी तरह से पछाड़ दिया। मुझे लगता है कि हम गेंद से उतने प्रभावी नहीं थे। हम लगातार उस लाइन और लेंथ से गेंदबाजी नहीं कर पाए जिसके साथ करनी थी और उनका बल्लेबाजी क्रम मजबूत है। वे हालात और मैदान के कोणों को काफी अच्छी तरह समझते हैं।
अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव उनतीस नवंबर को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम सैंतालीस हजार दो सौ पचास रुपए था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम अड़तालीस हजार दो सौ पचास रुपए था। वहीं अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो उनसठ हजार दो सौ रुपए था। इसके अलावा राजधानी patna में पेट्रोल की कीमत चौरासी दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर थी। वहीं डीजल छिहत्तर दशमलव एक नौ रुपए प्रति लीटर था। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है बबलू कुमार शर्मा, संदीप कुमार, अजय कुमार यादव, विकास कुमार, सुरेश शाह, विकास कुमार, विवेक कुमार सिंह, प्रियंका भारती, नेहा सिंह, चंदन कुमार, कुमार पासवान, रविंद्र पासवान, मनोज कुमार, विजय यादव, सुदामा यादव। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। बीते दिन खेले गए दूसरे ओडीआई में भारतीय टीम के एक बार फिर से हार का मुख्य कारण क्या है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।